audiobook आपका भविष्य आपके हाथ में। समय का सदुपयोग। प्रश्न, मुझे रोजाना इतने सारे काम पूरे करने पड़ते हैं कि उनकी बड़ी संख्या और जटिलता से मैं बिल्कुल जैसे हार कर रह जाता हूँ। दिन बीतने के साथ कभी-कभी मुझे लगने लगता है कि मैं हर एक काम पर समुचित ध्यान नहीं दे सका, क्योंकि जल्दी ही दूसरे काम मेरी मेज पर आते रहे। सहकर्मी सवाल करके काम में रुकावटें डालते रहे। मैं अपने काम को नियोजित नहीं कर पाता। मैंने एक टाइम टेबल बनाकर उसके मुताबिक चलने की कोशिश की, लेकिन मैं हताश होकर हार मान लेता हूँ, क्योंकि मैं कोई भी योजना क्यों ना बना डालूं, मुझे लगता है कि मैं उसके मुताबिक चल नहीं पाता। ज़्यादातर ऐसा ही होता है कि मैंने जिस काम को जितने समय में करने की योजना बनाई होती है, वो काम उतने समय में नहीं पूरा होता, तो रातों रात को जागकर उसे पूरा करना पड़ता है और तब आखिरी वक्त में काम के साथ समझौता करना पड़ता है। इस स्थिति में मैं बहुत असंतोष महसूस करता हूँ, क्योंकि मैं जानता हूँ कि मुझमें वो काम करने की जो योग्यता है, वो उस काम में नहीं आ पाई है। सर, आपने S L V three missile, नाभिकीय बम जैसी कई बड़ी राष्ट्रीय परियोजनाओं पर काम किया है और उन्हें समय पर पूरा किया है। आपने इतने बड़े और उलझे हुए कार्यों को नियमित समय में कैसे पूरा किया? इसका राज क्या है? भविष्य एक ऐसी चीज है जिसकी ओर हर कोई 60 मिनट प्रति घंटे की गति से बढ़ता है, चाहे वो कुछ भी करे, चाहे वो कोई भी हो। C S Lewis. समय को हमेशा लगातार चलते रहने वाला बताया गया है। ऐसा कहा गया है कि समय ना तो आदि है और ना अंत। फिर भी मानव उसे साल, महीने, दिन, घंटे, मिनट और सेकंड में मापने में कामयाब रहा। मानव ने भूत, वर्तमान और भविष्य जैसे शब्दों को अर्थ दिए। समय कभी नहीं रुकता, वो चलता ही रहता है। जो कल था वो आज नहीं है, जो आज है वो कल नहीं रहेगा। कल बीत गया, आज ये है और कल का आना अभी बाकी है।
जैसा कि आप सबको पता है, पृथ्वी अपनी धुरी पर 24 घंटे या 1440 मिनट या 86,400 सेकंड घूमती है, जिससे दिन और रात बनते हैं। पृथ्वी सूर्य की परिक्रमा भी करती है, जिसके एक चक्कर में उसे करीब एक साल लग जाता है। सूर्य के चारों ओर पृथ्वी की एक परिक्रमा पूरी होते ही पृथ्वी पर रहते हुए आपकी उम्र एक साल बढ़ जाती है। सृष्टि की हर एक गति समय से जुड़ी हुई है। जन्म, विकास और मृत्यु होते हैं। एक बच्चा पैदा होता है, फिर समय बीतने के साथ वो किशोर होता है, युवा होता है, मध्य वय का होता है और फिर बूढ़ा हो जाता है। ऋतुएं भी समय के अनुसार आती हैं। पौधों में फूल आते हैं और फल लगते हैं। एक महीने में धान नहीं उगता और ना ही एक साल में एक बच्चा वयस्क हो सकता है। हर चीज का समय होता है और हर एक चीज अपने समय से होती है। समय एक स्वतंत्र शक्ति है, वो किसी का इंतजार नहीं करता। आमतौर पर कहा जाता है कि समय और ज्वार नहीं करते किसी आदमी का इंतजार। समय ही धन है। एक भी मिनट अगर आपके लिए नहीं खर्च हुआ तो समझे नुकसान हमेशा के लिए हुआ। वो खोया मिनट कभी वापस नहीं मिल सकता। जब लोहा गर्म हो तभी हमें उस पर चोट करनी चाहिए, क्योंकि वक्त बीत जाता है तो फिर लौट के नहीं आता। अगर आप समय को बर्बाद करते हैं तो वो आपको बर्बाद कर देता है। शेक्सपियर ने जूलियस सीजर में बड़ी खूबसूरती से कहा है, लोगों के कामकाज में भी एक ज्वार है, बढ़ते पानी में उतरे तो नसीब शानदार है। पीछे छूटा जो जिंदगी में तमाम सफर में, उथले में फंसे तो कष्टों की भरमार है। अब जो चल पड़े खुले समुद्र में हम, बढ़ते रहें जब तक सागर मददगार है। छूटे तो डूबे, यही व्यापार है। रोमन कवि ओविड ने कहा था, समय सबसे अच्छी दवा है। कहा जाता है कि समय सारे घावों को भर देता है और उन घावों को भी भर देता है जिनके हल तर्क से नहीं मिलते। जब डर, गुस्सा, ईर्ष्या हम पर हावी हो जाते हैं, तब हम सोच समझ से काम नहीं ले पाते, जिसके नतीजे गंभीर हो सकते हैं। बाद में जब भावनाएं ठंडी पड़ती हैं तो हमें अपने किए पर पछतावा भी हो सकता है, लेकिन जो नुकसान हो जाता है वो हमेशा रहता है। लेकिन समय बीतने के साथ वो नुकसान भी ठीक होने लगता है। जो लोग इसमें शरीक होते हैं वो भी भूल जाते हैं, माफ कर देते हैं। यही समय की महत्ता है। ये भी सच है कि समय हमें बहुत कुछ सिखाता है। समय के साथ हर व्यक्ति उम्र में बड़े होने के साथ परिपक्व भी हो जाता है। समय के साथ जो जीवन में अनुभव होते हैं, उनसे सही निर्णय लेने की सीख भी मिलती है। अक्लमंद व्यक्ति वही है जो समय से सीख ले।
समय हमेशा याद दिलाता है कुछ करने की और कुछ बेहतर करने की। कुछ लोग तो बस यही सोचते रहते हैं कि अपना समय कैसे बिताएं। समझदार और होशियार लोग अपने समय का पूरा सदुपयोग करते हैं। कहा जाता है कि समझदार व्यक्ति सबसे अधिक गम व्यर्थ वक्त बीतने का मनाते हैं। कहावत है कि समय की हत्या करना कत्ल नहीं, खुदकुशी है। मतलब ये कि अगर समय को बेकार निकल जाने देते हैं तो हम किसी दूसरे को नुकसान नहीं पहुंचाते, बल्कि अपना ही नुकसान करते हैं। कुछ लोग समय का महत्व नहीं समझते, उसे बेकार जाने देते हैं या फिर बिना कुछ किए ही उसे खर्च कर देते हैं। एक कहावत है जिसमें कहा गया है कि समय की हत्या करना कत्ल नहीं, खुदकुशी है। कुछ लोग हमेशा इसी बात का रोना रोते रहते हैं कि उनके पास सब कुछ करने के लिए जरूरी समय भी नहीं है। ये ठीक नहीं है। अगर हम समझदारी के साथ अपने काम की योजना बनाकर काम करें तो हर चीज के लिए काफी समय मिल जाएगा। आदमी, जो कि कुदरत का एक हिस्सा है, कभी समय की शिकायत नहीं कर सकता। आदमी को तो बस वक्त का हर इशारा मानना होता है। समय बहुत बलवान है और वो सभी को जीत लेता है। हर दिन हर एक व्यक्ति को जैसे चाहे वैसे इस्तेमाल करने के लिए वही बराबर के 24 घंटे मिलते हैं। जो समय पूरी तरह से उसका अपना है वो बेशकीमती होता है। मैंने ये बात बहुत पहले ही जान ली थी और समय की धारा के साथ बहने के बजाय होशियारी से अपना रास्ता बना लिया। जिस तरह समय पर ना पहुँचने पर ट्रेन छूट जाती है तो वो हमेशा के लिए छूट जाती है, वैसे ही समय के साथ है। अगर आपने समय को एक बार हाथ से निकल जाने दिया या बेकार जाने दिया तो वो हमेशा के लिए चला जाता है। आप उसे दोबारा नहीं पकड़ सकते और ना ही वापस हासिल कर सकते हैं। इसीलिए समय को तेजी से निकलते जाने वाला कहा जाता है। समय ही सफलता की कुंजी है। इस पर हमारा अधिकार नहीं है। अगर हम कुछ कर सकते हैं तो सिर्फ यही कि इसे अच्छी तरह इस्तेमाल कर लें। अपने समय को बेकार ना जाने दें, ज्यादा से ज्यादा फायदा उठाना सीख लें। इन पंख लगे दिनों को यूँ ही न जाने दें। असफलता से आगे। प्रश्न। मैं अपने जीवन में उस बिंदु पर आ पहुँचा हूँ जहाँ मुझे लगता है कि मैं पूरी तरह से नाकाम रहा हूँ। मैं स्कूल में एक अच्छा विद्यार्थी था और 10वीं कक्षा में अच्छे अंक पाने के बाद मैंने गवर्नमेंट कॉलेज में इलेक्ट्रॉनिक्स में डिप्लोमा करने के लिए दाखिला ले लिया। वास्तव में इस विषय में मेरी बिल्कुल भी रुचि नहीं थी और कॉलेज के लेक्चरर पढ़ाने में अच्छे नहीं थे।
अब आखिरी इम्तिहान के बाद रिजल्ट भी आ गया है और मैं एक विषय में फेल हूँ। अब मुझे फिर से उस विषय में इम्तिहान में बैठने के लिए एक साल इंतजार करना पड़ेगा। हालांकि मेरे माता-पिता शांत हैं, लेकिन मेरे पास अपने दोस्तों और रिश्तेदारों को अपनी शक्ल दिखाने की हिम्मत नहीं है। बार-बार मन में यही आता है कि मुझे अपनी जिंदगी खत्म कर लेनी चाहिए और एकाध बार मैं अपनी कलाई में चीरा भी लगा चुका हूँ। बारहवीं के इम्तिहान में मेरे पांच विषयों के औसत अंक सत्तर प्रतिशत थे और भौतिक, रसायन और गणित के मिलाकर अट्ठावन प्रतिशत। बेंगलुरु की संयुक्त परीक्षा में मेरी रैंक पैंतीस हजार थी और मुझे मालूम था कि इस रैंक पर मुझे औसत दर्जे के इंजीनियरिंग कॉलेज में ऐसा कोर्स मिलेगा जो मेरी पसंद का भी नहीं होगा। मेरे माता-पिता को मुझसे कोई उम्मीद नहीं बची है और मेरे पिता कहते हैं, मैं बेकार में ही तुम्हारे ऊपर अपना सारा पैसा खर्च कर डाल रहा हूँ। तुम इतने मोटी बुद्धि के हो कि मुझे खुद को ही तुम्हारा बाप बताने में शर्म आती है। मुझे बताइए सर, क्या मैं एक असफल व्यक्ति हूँ? हर मुसीबत, हर असफलता और कलेजे में उठने वाली टीस में ही छुपा होता है उसके हल का बीज। नेपोलियन हिल। दोस्त, असफलता के बिना सफलता का कोई वजूद नहीं। सफलता मंजिल है, असफलता बीच-बीच में आने वाला अवरोध। अगर आप बीच-बीच में पड़ने वाले इन अवरोधों को हिम्मत और पक्के इरादे के साथ पार कर जाते हैं तो आप असफलता को हराकर जीवन में सफलता को प्राप्त कर सकते हैं। मैं आपको श्रीनिवासन रामानुजन की कहानी सुनाता हूँ, जिन्हें दुनिया के महानतम गणितज्ञों में से एक माना जाता है। सिर्फ बत्तीस साल की जिंदगी में, और वो भी बहुत कम औपचारिक शिक्षा के बावजूद, उन्होंने mathematical analysis, number theory, infinite series और कंटिन्यूड फ्रैक्शन के क्षेत्र में अभूतपूर्व योगदान दिया और 400 मौलिक प्रमेय पीछे छोड़ गए। अठारह सौ सत्तासी में तमिलनाडु के इरोड में जन्मे रामानुजन में बचपन से ही गणित की नैसर्गिक प्रतिभा दिखाई देने लगी थी। बारह साल की उम्र में तो रामानुजन ने अपने खुद के प्रमेय गढ़ लिए थे। उन दिनों गणित की दुनिया में दिग्गज उनकी पहुंच से दूर यूरोप में केंद्रित थे, इसलिए भारत में रहकर काम करते हुए उन्होंने गणित में शोध की अपनी अलग ही धारा विकसित कर ली। सत्रह साल के होते होते रामानुजन बर्नौली संख्याओं और इल्यूर मैस्केरोनी स्थिरांक पर शोध कार्य कर चुके थे।
रामानुजन को कुंभकोनम के गवर्नमेंट कॉलेज में पढ़ने के लिए छात्रवृत्ति मिली, जो कि बाद में उनके गणित को छोड़ दूसरे विषयों में फेल होने पर रोक दी गई। अलग से गणित में शोध के लिए उन्होंने दूसरे कॉलेज में दाखिला लिया, जबकि इस दौरान वो अपने गुजारे के लिए मद्रास पोर्ट ट्रस्ट के अकाउंटेंट जनरल के दफ्तर में क्लर्क के तौर पर काम भी कर रहे थे। जनवरी 1912 में रामानुजन ने अपना कुछ काम कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी के ट्रिनिटी कॉलेज के प्रोफेसर जी एच हार्डी को भेजा। प्रोफेसर हार्डी ने रामानुजन के काम से उनकी प्रतिभा को पहचाना और उन्हें कैम्ब्रिज आकर अपने साथ काम करने के लिए आमंत्रित किया। बाद में वो रॉयल सोसाइटी के फेलो बने और उन्हें कैम्ब्रिज के ट्रिनिटी कॉलेज की फेलोशिप भी मिली। रामानुजन ने कैम्ब्रिज में पाँच साल बिताए, जहां उनके 21 शोध पत्र प्रकाशित हुए। दुर्भाग्य से जीवन भर उन्हें स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं घेरे रहीं। घर से दूर विदेश में रहते हुए और दीवानगी की हद तक अपने गणित में डूबे रहते हुए, शायद तनाव बढ़ने और शाकाहार की कमी के चलते इंग्लैंड में रामानुजन की सेहत और बिगड़ गई। 1919 में वो भारत लौटे तो बहुत बीमार थे। उन्हें टीबी ने जकड़ लिया था। भारत लौटने के बाद जल्द ही सिर्फ 32 साल की उम्र में उनकी मृत्यु हो गई। रामानुजन के सामने कौन सी मुश्किलें नहीं आईं, लेकिन इतनी सारी कठिनाइयां भी उनकी प्रतिभा के आगे रुकावट नहीं खड़ी कर सकी। हालांकि कष्ट और कठिनाइयां नुकसानदेह और नकारात्मक लगती हैं, लेकिन लंबे समय में सब कुछ संतुलित हो जाता है और यहाँ तक कि उनके शक्तिशाली सकारात्मक प्रभाव के आगे सारी दिक्कतें बहुत पीछे छूट जाती हैं। जर्मन दार्शनिक फ्रेडरिक नीत्शे ने भी बहुत अधिक सहा। अपने जीवन में ज्यादातर समय उन्होंने भयंकर पेट दर्द और अत्यंत कष्टप्रद माइग्रेन के सिरदर्द को झेला, जिससे वो कई कई दिन तक कुछ भी करने की स्थिति में नहीं रहते थे। उन्हें अपने खराब स्वास्थ्य की वजह से 35 साल की उम्र में स्विट्जरलैंड के बेसल विश्वविद्यालय में प्रोफेसर का पद छोड़ना पड़ा और बाकी का जीवन तन्हाई में बिताना पड़ा। उनके दोस्त भी बहुत कम थे और बीवी या प्रेमिका कभी नसीब ही नहीं हुई और उनके साथ काम करने वाले बुद्धिजीवियों ने उनके अपरंपरागत विचारों के कारण उनका बहिष्कार किया। एक लेखक के तौर पर वो इस कदर असफल थे कि उन्हें अपनी किताबें प्रकाशित करवाने के लिए खुद खर्च करना पड़ता था। और इन सब के बावजूद उनकी बहुतेरी किताबों की दोबारा कागज बनाने की लुगदी बना डाली गई, क्योंकि उन्हें खरीदने वाला कोई नहीं था।
आखिरकार जब उनकी किताबों को पाठकों की प्रशंसा मिलनी शुरू हुई, तब तक उनमें मानसिक अस्थिरता के लक्षण दिखाई देने लगे थे। 45 साल की उम्र में वो पूरी तरह मानसिक विकार के शिकार हो चुके थे और फिर वो मानसिक और शारीरिक रूप से पूरी तरह अक्षम होकर अपने जीवन के आखिरी 10 साल अपनी मां के साथ रहे। नित्शे में गजब का लचीलापन था और वो हमेशा यही सोचा करते थे कि कष्ट उनके लिए फायदेमंद होंगे। वह अपनी पीड़ा को अपनी भावनाओं का सबसे ज्यादा भला करने वाला मानते थे, जो कि उनके दर्शन के लिए जरूरी थी, क्योंकि वही हम दार्शनिकों को अपने अंदर की सबसे गहरी गर्तों में उतरने को मजबूर करती है। मुझे शक है कि ऐसा कष्ट मनुष्य को बेहतर बनाता होगा, लेकिन मुझे इतना जरूर पता है कि गहरा जरूर बनाता है। उनका अपना अनुभव ये था कि जब इंसान बीमारी, अकेलेपन या अपमान के दौर से निकलकर आता है, तो जैसे उसका नया जन्म होता है, नई चमड़ी आ जाती है और उसके साथ आनंद का रस लेने की बेहतर समझ आ जाती है। खलील जिब्रान ने भी अपनी किताब दी प्रॉफिट में इससे मिलती जुलती कुछ बात यूँ कही है, गम आपके वजूद को जितना गहरा कुरेद देता है, उतना ही आनंद आपके अंदर ठहर पाता है। मैं नहीं कहता कि हमें कष्टों का स्वागत करना चाहिए या फिर उन्हें जानबूझकर पाने की कोशिश करनी चाहिए, लेकिन जब कभी जीवन में हमारा उनसे सामना हो तो हमें साफ तौर पर यह ध्यान रखना चाहिए कि कष्टों के ऊपर से नकारात्मक लगने वाले स्तर के नीचे विकास और गहराई तक उतरने की संभावना भी छुपी है। हम में से कोई भी नाकाम नहीं हो सकता अगर हमारा अस्तित्व कोई चमत्कार नहीं है या ये कि हम जिंदा हैं, हमारी सेहत ठीक है, सोच समझ सकते हैं और जहां चाहे जा सकते हैं और कितना भी कुछ और भी कर सकते हैं। स्टीव टेलर की पुस्तक Out of the Darkness From Turmoil to Transformation में जिंदगी की बेहतर खराब परिस्थितियों में ज्ञान का उजाला फैलने की ताज्जुब में डालने वाली कहानियां हैं। उसे पढ़कर यह समझने में मदद मिलती है कि जिंदगी हमारे सामने जो कभी-कभी बेहद बुरा लाकर रख देती है, उसमें से भी हम कुछ अच्छा बनाने का मन बना सकते हैं, जिससे हमारे डर कम हो जाते हैं और जिंदगी खुशियों को बाहों में भर लेने के लिए बेचैन हो जाती है। इसलिए कभी खुद को असफल मत मानो। ऐसा क्यों होता है कि कुछ लोग कठिनाइयों के दौर से गुजरने के बाद ज़्यादा हिम्मत वाले, समझदार हो जाते हैं और हर बात के लिए खुद को धन्य मानने लगते हैं, जबकि कुछ अवसाद और कड़वाहट में डूब जाते हैं और निराशा को अपना लेते हैं। मैं सिर्फ इतना कह सकता हूँ कि मनोवैज्ञानिक उथल-पुथल आध्यात्मिक रूपांतरण की कीमियागिरी के लिए उत्प्रेरक की तरह काम करती है और कष्टों की मूल धातु को सुख और मुक्ति के खरे सोने में बदलने का काम करती है।
आध्यात्मिक दृष्टि से देखा जाए तो उथल-पुथल एक तरह से जागृति पैदा करने वाला काम करती है और मनुष्य की कष्ट से पार पाने की लगभग असीम क्षमता को व्यक्त करती है। जब तक हमारे पास नकारात्मक परिस्थितियों का सामना करने और उन्हें स्वीकार करने का साहस है, तब तक हमें किसी बात से डरने की जरूरत नहीं है। लेकिन उससे बढ़कर इससे ये पता चलता है कि मनुष्य के लिए आध्यात्मिक जागृति कितनी स्वाभाविक है और हम सब इससे कितने गहरे जुड़े हैं। जिस कठिन परिस्थिति का आप सामना कर रहे हैं, उसे अपनी आध्यात्मिकता का रस लेने और जीवन में कुछ सार्थक करने की नींव के तौर पर इस्तेमाल करें।